मंच पे मौजूद सभी मुख्यमंत्री गन और देश की 26 पार्टियों के सभी सीनियर नेता गन आज हम सब लोग 26 पार्टियां बैंगलोर में यहाँ पे एकत्रित हुए यह दूसरी मीटिंग थी पटना में 16 पार्टियां एकत्थी हुई थी तो यह अच्छी बात ही कि कुन्बा बढ़ रहा है आज से 9 साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंद्र मोदी जी को भारी बहुमत दे के जिताया था इन 9 साल के अंदर उनके पास मौका था वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन इन 9 सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम कह सकें कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी सबसे बैस तो है आप सेकंड क्लास की रेलवे की टिकेट लेके किसी भी ट्रेन में चड़ जाईए आपको पता चल जाएगा कि आज से 4-5 साल पहले रेलवे ठीक ठाक चला करती थी आज पूरी बरबाद कर दिया इन लोगोंने रेलवे इन्होंने एकनौमी बरबाद कर दी इन्होंने रेलवे बरबाद कर दी सारे एरपोर्ट बेच दिये इन्होंने जहाज बेच दिये आसमान बेच दिया, धर्ती बेच दी, पाताल बेच दिया, सब कुछ हिनों ने अपने लोगों को बेच दिया, कोई कसर ने छोड़ी आज देश में हर आदमी दुखी है युवा दुखी है, किसान दुखी है, मजदूर दुखी है, व्यपारी दुखी है, इंडस्ट्रिलिस दुखी है, ग्रहनी दुखी है ऐसा कौन सा विक्ति है जो दुखी नहीं है तो आज ये 26 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए हम देश को एक तरफ बचाना है, जिस तरह से पूरे देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है, उससे बचाना है और दूसरी तरफ एक नए भारत का सपना लेके हम सब लोग इकठे हुए है सुक शांती होगी, प्यार महबबत होगी और देश तरक्की करेगा ना कि देश के संसाधन जो है कुछ लोगों के लिए चंद लोगों के लिए लुटाए जाएंगे आज बहुत अच्छा डिसकेशन हुआ और मैं करनाटक सरकार को, कॉंग्रेस पार्टी को और मेरे पत्रकार भाईयों और बेहनों, दूसरी काम्याब मीटिंग हुई है हमारी और आपने देखा होगा तानाशाई के खिलाफ जनता इकटा हो रही है खरगे साब आपने तो हमारे आलांस का नाम बता लिया, लेकिन मैं तो इंडिया, भारत, जिसके लिए हम लड़ रहे हैं, उसी को लेके हम आगे जाएंगे इसलिए तो हम इखटा आए है, और आप देखते होंगे पहले सवाल कई लोगों ने मुझे पुछा कि अलग-अलग विचारधारा की लोग है, राजनीती में विचारधारा तो अलग होनी चाहिए, इसी को तो प्रजातंत्र मानते है, लेकिन इसके बावजुद हम एक आए हैं क्योंकि अब लड़ाई सिर्फ हमारी पार्टी के नहीं है, कुछ लोगों का ऐसे लग रहा है कि परिवार के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, हाँ देश हमारा परिवार है, और इस परिवार के लिए हम लड़ रहे हैं, देश ही हमारा परिवार है, तो इस परिवार को आई है तो इस आजादी के लिए हम सब इखटा आए है और पक्का भरोसा है कि हम काम्याब रहेंगे हो जाएंगे और देश के जनता के मन में एक डर है कि अब क्या होगा तो हम इतना उनको एक ऐसास दिलाना चाहते हैं कि विश्वास दिलाना चाहते हैं डरो मत हम है हम है जैस की जनता आप इंडिया और भारत बनकर सामने आएगी अपने देश को हम सुरक्षित रखेंगे और दो मीटिंग हुई है आज की मीटिंग काफी कामयाब रही मैं खरगे साब आपको शिवको महारीजी सबको धन्यवाद देना चाहता हूं मुख्यमंतरी जी को देना चाहता बहुत ही अच्छी मीटिंग हुई और अगली मीटिंग हम महाराष्ट्र में करेंगे मुंबई में करेंगे तारीक तो हम तो ही करेंगे ही लेकिन अगली मीटिंग हम मुंबई में करेंगे सबको धन्यवाद देना चाहता हूं जै हिन जै महाराष्ट्र झाल झाल